अगर आप सच पास करना चाहते हैं, बेटर भी प्रिपेरड और सच पास के बारे ने जानके फिर राइट कीजिए इस वन हेल ओपर आई इन्हें कुंजुन पास किया है जितना मेजर पास है, सब कुछ किया है, जोजी लाटी आए, बर सच पास बहुत खतरना थे इस दा रोड कंडिशन, पत्थर या पूरा और तायर आप अगर नहीं तायर आप नहीं लोगे, तो आपका बाइक खतम क्या है तो पैकिंग अल दन, लेट स्टार्ट तो लगेज पैक हो गया है, पाइक थोड़ा अभी, इंजिन गरम कर रहा हूँ अभी तो मैं होटल से निकल बड़ा हूँ अभी अभी ताइं हुआ है 8.25 और अभी मैं जा रहा हूँ बेडा गर होते हुए सक्रून्दी और सच पास इसे कहते है तो वह है इसे कहते है तो वह इस देंजरस पास अभी कि अजय को डी टम आच चाहिए यह यह आड़ है जाड़ गर देखाद साथ पास हां साथ पास यहां से लग लेफ्ट और थैड़ तो चंपा के बाद एक रस्ता आएगा ब्रीज आएगा जहां से आपको लेफ्ट टर्न लेना है सच पास की और अगर आप सीधा रस्ते चले जाएंगे तो चंपा शहर पोचा देगा आपको चाना रस्ता आपको बाद आखिएमया करते और समयाा में तो नहादा रस्ता दो किर. लोल में आपके लाद के तो में कर आद तो घरा आपको आपको बाद, वे खआजाया ये घाँ हादा आटर्य, अट्रो. it's so beautiful, you and me we meant to be in the great outdoors forever free you कि यह रस्ता खड़ावोना चालू हो गया है इस तरह और पैड़ागर लगब मान लीचे और यहां थे 40-45 km होगा तो आज बहुत बड़ी आए लेकिन पता नहीं आगे जाके क्या होगा क्योंकि बाड़िश तो आज से नहीं हो रहा है कहीं बेभी तो कि अधे बैड़ागर कौन सा जा रहा है नीचे नीचे कर दो नीचे नहीं है कि हर एक मोर पे यहां पे फूछना बहुत दुरूरी होता है यह पर चला गया उल्टा रचाप यह बस काम गतों पेर लोटना पड़ेगा ताइम बेस होता है कि वहा है यहा है यज लगने कि बीड़ान आपने कि बाव दावा कि पिल्सने लीया कि प्रॉटा रगना आपने Гरावशने कि उपका फिस्ते लीड़ कि अजे क्या आए अब रहा है अभी सच्छ पास जार है तेपर तो लगी नहीं रादम उसे नहीं सच्छ जार है अभी यह सब पॉल पॉल देखे कि उसे लगड़ा है मैं सच्छ जार है चेल लाँ अब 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 आगर यहां से कुछ और 15-16 क्रिमेटर है अब अब आगर के बाद ही सट्रूली आएगा यहां करणा खराब होना उसे इंचालू हो जाएगा अब तुरा अथा दम चाहिए इसी लिए पैडागर नाच्ता करके तुरा नाच्ता करके तुरा आगे जाएगे अब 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 यहां पर तो थोड़ा दे लुकना चाहिए तो दोस्तो यह जो वाटरफॉल देख रहे हैं इसके अंदर से नीचे से जाना पड़ेगा तो थोड़ा सा भीग भी जाओंगा तो इसके लिए मैं नहीं सोचा हूँ कि अभी रेंगोट निकालना जरूरी है यह थोड़ा से भीगना है इस साइच से जा भी सकता हूँ वहां से थोड़ा थूखा है तो वहां से जा सकता हूँ चलो चले चले में दिवाँ पानी बहुत थंडा है यह थोड़ा पानी के निचे ते जाता हूँ कपना भीग जायागा जिक्कर भोचा है अपरे जादा कपना भी रहा है यह थो पहर अगर पोचने वाला हूँ सादा रूट है नहीं हांसे तो फंदा किलोड बागा दश पंदा किलोड़ है किलोड़ बाद है किलोड़ में अपरे जाता किलोड़ ढाद है कि आंश कि आंश कि न करे भी सकतेर में व्होरे चैंश की अपित कि अ séय कि देंवार थाउा भी खोरी खेंवा glad कि विर है ल motion कि यह सच पास कौन सा जा रहा है वह वाला जो बैरागर भी वही है कि यह गया तो सच पास बैरागर हो जाना है कि अुछ कृच्ट है कि यहा है तो समय कि मारागर झाल है कि यह भी एता है जाँ कि अढ़ सक्काइब मुट्ट चके लुछ कि यह प्रता रहा है जाल शुछ कि यहा झाल शो बंद कि चथए जाईब को जाराव पो थाफ़ जागर जाल है कि यह था सट्रून दी चिल्पोस्ट यहां पे आपको इंट्री करवा के पिर सच पास की और निकलना है कि यह पिर्टिकली देखते हैं आपका ड्राइविं लाइसेंस और आर्टी यह सच पास कोन से जा रहा है नीचे कि मैं यह सच पास का चल्डाई चलू गया है इस लिए अधार ज़्याइब को घ्राइब हो जाएगा अधि यह तो और आने वाला है यह तो बुपिन जो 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 डिनेरी है इस अधाई यह बिनेरी भी खतम हो जाएगा अब अब आप जी आए रसता बहुत ही खड़ाब है यह यहां से सचपास का रस्ता यहां से कुछ 20-21 किलोमेटर का रस्ता है लेकिन को 20-21 किलोमेटर लगभग 100 किलोमेटर के बड़ा बड़ है क्योंकि बहुत गंदा रस्ता है रस्ता क्या है यहार रस्ता ही नहीं यह कुछ बी अब लगले पाहारियों मैं जाड़ा हुँ है बाइक लेकर की कर दो दो करें पहले हैं जाइस सच पास सच में टाफ है कि यहां पर चराई जो है बहुत खतरनक चराई और ऊपर से रखता ही नहीं है और फ्रोडिंग है पुरा और चराई करना पड़े आप लिग में अब बाकी जितना भी पास है उसमें जितना चराई नहीं करना वड़ता था को प्लेन लैंड टाइब कर दाए अब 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 यह भी एक शोटा साई है वाड़ा है नहीं हुआ है हुआ है क्वाब पहले जो में पुछे डर लगता था कि त्रीट हो जाएगा गारी तो वो स्किटिंग का प्रोब्लम नहीं हो रहा है मैंने सियाट का एक बढ़िया अशा ग्रिप वाला टाया लगाया पीछे का रियर वाला करीआ और कर दूला वाला अच्छा भी होता है गडि अच्छा मिलता है में मरेश पे तो बहुत पाड़िया होता है कि मेने अमरेश भी उसकिया था था एंअ आरे बहुत जल्दी फट जाता है टायर यह पत्थर पत्तर अटे अर्वस्त के लिया अथा अचिन देकेट थे नही भाई हिसा खट लग रहे मुझे अभी कि मैंने मौत मर में नहीं पयना कि अगर अगर बड़ भगा तो अगर फट लगें सरी ने हँआ है है का फो कि तो पूंसा वार टारशिग नहां पे लिए उख्ले का मिस्के जाग सकत है आले वाँ हाँ से फुर्ट कि जिना चाहिए कि जिना चाहिए चाहिए भाँ लाँ कि जिना चाहिए लाँ की एंवाला खोफ प्ला डुछशरा लाओार। की एंवाला ख्लाला की एंवाला की एंवाला की एंवाला कर दो कर दो कर दो मिल्ग कर दो घतना प्रप्राइब गज। कि या है यह सामने कि यह कौन सा चड़ना है यह साम देरी से बहरा है कि अब सच्पास हाओगे तो इसा चीज मिलेगा ही मिलेगा जिए कि अब सामने कि यह दूओना है कि अब सकते हैं झाल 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 कि अर दो यहीं लुट्ट सब्सके प्योरा कि टुट सिरूइने लुट लुटे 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 लुटल लगरी कि अरे लुटे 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 लगरी लुटे लुटेश बहुत बहुत है कर दोड़ा में औल में और जब डाल में जा बाल लो कि अब कर दो दोड़ा दो दोड़ाम लो आप नंद्ध। रह एख बाल लो दोड़ां दोड़ां लो चलूप दो स्वड़ा बाल प्रफ़ प्रफब को प्रफब कर दो दो दोगे दोग दोगे लंग कर दोस्तों सच्पास लगभख सच्पॉइंट में पहुंच गया हूँ और एक दो किलो मिटर ही होगा जहां से आप वह जो बडफ देख रहे हैं उसके बाद ही है सच्पॉइंट इसे कहते हैं हम लोग जो है लगभख सारे 14,000 किलमेटर कोई इसे कहते हैं वह बहुत दिसक्ट है चलाना यहां पर वाटर बॉस्टिंग छोटा सा वाटर बॉस्टिंग अभी बडब इतना गला ने इसी भी बाटर बॉस्टिंग क्या चंड पर बॉस्टिंग करते हैं होँआ यह रसा है क्या है बतानी इड़ क्या है भाइस ओटे इड़ी ऐटे प्रहुब्स विम्ट कर दो नौरई रूरागवी नौरेंदेगे हैं अव्ट है विश्गा मुष्पास है विश्गार नौरेंट वुक्रा कविश्गाव कोई प्रहुब्स यह जो रस्ते जा रहा है अपका यह सिदे जाएगा किलर जो पांगी बैली कवर कर रहा है एंड इस इस दा सच पॉइंट एक मंदीर है उपर सच पॉइंट पे उपर जाऊंगा अभी चल्ष समय आफके तो है लिए है आफका अफकर पॉइंट पे एक मंदीर मनें है आप है बहुत थंड़ यार फिर उसी रस्टे से निकलना है मुझे थंड भी बड़ा है यहां पर और अप्सीजन भी कम लगड़ा है सास रहने में भी दिक्का थोड़ा सचपासम से उन्चय क्या होगा रस्ता था में भी आप नस्य है नहीं है पहुत ही कम है लेकिन रस्ताब होट टफ है तो बेटर भी प्रिपेर्ट आपर यहां पर ठन भी बहुत जादा है और संसले में गिक्कार भोड़ां बहुत तो अभी बैक करना है मुझे देखते कहां त यहाँ सी जाहाँ कि पहुछ कर दो है, कि पीविल सुब भी लाँ तो, लेट सो, लेट सो, लेट सो, तुम्स अप, फोर सच्छ पास तो, ग्रेट राइड, बहुत बड़ी राइड है, टुली, उफ्रोद इस्ट्रेइड, सच्छ पास, 4500 मिटर, आफ दन इट और कोई पास तो ही मचल में, या फिर, इंडिया में नहीं है, जो मैंने किया नहीं अभी तक, अल्मोस्ट सब कवर हो चुका है, तो, यही मेरा लास्ट राइड पर ही माचल, तो, यही मेरा लास्ट राइड बाइक पर ही माचल में, अफ्र देट देखते हैं कहां जाना पड़ेगा, डूंदेंगे, किसी और जगा, अन्यू प्लेस, और नया खतरा, अन्यू अडवेंचर, तो, आज के लिए इतना ही, से यू,